तो DJI का नया wireless microphone आ चुका है, professional wireless microphone for content creators, और अभी हम वही यूज़ कर रहे हैं जो ऑडियो आपको आ रहा है। तो ये DJI mic 2 है नया माइक्रोफोन। अब इसकी जल्दी से एक बार अनबॉक्सिंग करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ माइक्रोफोन के साथ क्या क्या मिलता है, फिर इसका पूरा डिटेल में रिव्यू करेंगे।
तो जैसे ही हम wireless microphone का बॉक्स ओपन करेंगे, ये कैरी केस आपको मिलता है जिसके अंदर सारी एक्सेसरीज, माइक्रोफोन, रिसीवर, ट्रांसमीटर सब कुछ आता है। और ये मुझे बढ़िया लगा, ये सेम इसी टाइप का जो कैरी पाउच था, ये DJI Pocket 3 जब हमने अनबॉक्सिंग किया था उसमें मैंने आपको दिखाया था, तो ऑलमोस्ट सिमिलर सही केस और सही है, कैरी करने में ईजी रहता है। ओपन करते ही सबसे पहले ये चार्जिंग केस है जिसके अंदर हमें ट्रांसमीटर रिसीवर मिलता है, इसको मैं अभी आपको दिखाऊंगा, इसको साइड में रखते हैं। Then दो क्लिप मैग्नेट हैं जो आप ट्रांसमीटर में लगा सकते हो, दो विंड स्क्रीन है अपने ट्रांसमीटर्स में लगाने के लिए, कैमरा ऑडियो केबल भी है 3.5 mm TRS, उसके बाद USB type C charging cable है इस केस को चार्ज करने के लिए, एंड ऑब्वियसली कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं चार्जिंग केस के बारे में, जहां पे काफी मुझे चेंजेस दिख रहे हैं। पहली चीज तो फर्स्ट जनरेशन था wireless mic, उससे कंपेरेटिवली थोड़ा बड़ा है, weight I think almost same है, हल्का सा हैवी हुआ है। बट एक चीज मुझे बढ़िया लगी जो इसका यहाँ पे ये लैच है, लॉकिंग मैकेनिज्म, और अगर ओपन भी करना है ऐसे डायरेक्टली ओपन नहीं होगा, आप देखोगे यहाँ एक लैच है, इसको प्रेस करूंगा तब जाके ओपन होगा, क्लोज होगा तो इस तरीके से अभी आपका जो बॉक्स है वो सिक्योर है, तो अंदर जो ट्रांसमीटर रिसीवर है वो इतने ईजिली बाहर नहीं आएंगे। Then इस बॉक्स को ओपन करते इस तरीके से हमारा रिसीवर है सेंटर में, साइड में दो ट्रांसमीटर्स हैं और दो अडेप्टर्स हैं जो अगर आप स्मार्टफोन में इस माइक को यूज़ करना चाहते हो वो मैं आगे आपको दिखाऊंगा कैसे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा ट्रांसमीटर्स की, because बहुत यूनिक है, बहुत सही लगा मुझे। और पॉकेट 3 में मैंने आपको इसका एक लुक दिखाया था, but finally here it is mic 2 में जो ट्रांसमीटर है ये एकदम ट्रांसपेरेंट सा लुक देते हैं। It's like अंदर के आपको पूरे कंपोनेंट्स दिखते हैं और देखने में काफी फ्यूचरिस्टिक सा लगता है, बहुत यूनिक है। I think ऐसा कुछ अभी तक माइक आया नहीं है स्पेशली वायरलेस कैटेगरी में। उसके बाद पीछे की तरफ ये क्लिप है जिसको आप यूज कर सकते हो अगर आप कॉलर में या टी शर्ट में, शर्ट में कहीं भी लगाना चाहते हो, इस तरीके से क्लिप है। बट एक चीज़ मुझे बढ़िया लगी, मैग्नेट तो है ही, मैग्नेट आप टी शर्ट वगैरह में अगर लगाना है वो यूज़ कर सकते हो। बट एक चीज़ सही लगी जब हम इसको टेस्ट कर रहे थे तो इस तरीके से नीचे अगर हम ये मैग्नेट लगा देते हैं ना, तो आप इसको एज अ स्टैंड लगा सकते हो। अभी यहाँ पे अगर मैं टेबल में रखता हूँ इस तरीके से तो ये एज अ स्टैंडिंग माइक्रोफोन हो गया। तो अगर आप मान लेते हैं कि कॉल्स कर रहे हो या गेमिंग कर रहे हो, कहीं भी आपको माइक्रोफोन चाहिए टेबल पे रख के यूज़ करना है, वो भी एक बेसिकली एक पोर्टेबल सा स्टैंड ये मैग्नेट बन जाता है। बाकी अगर मैं ट्रांसमीटर्स में बटन्स की बात करूं तो लेफ्ट साइड पे ये रिकॉर्ड का बटन है, इसके अंदर by the way internal recording है, उसकी बात मैं आगे करूंगा। सी टाइप चार्जिंग पोर्ट है, यहाँ से आप इसको इंडिविजुअली चार्ज भी कर सकते हो अगर आप कैरी केस में जो चार्जिंग केस है उसमें नहीं करना चाहते। Then दूसरी तरफ एक पावर बटन है, एक पेयरिंग बटन है, ऊपर की तरफ माइक्रोफोन है हमारा, और यहाँ 3.5 mm जैक है। अगर आप लेवेलियर माइक्रोफोन एक्सटर्नली लगाना चाहते हो तो आप इन ट्रांसमीटर्स में लेव माइक भी एक्सटर्नली लगा सकते हो।
उसके बाद है हमारा रिसीवर। अब रिसीवर में भी सबसे बड़ा चेंज जो मैंने देखा वो है डिस्प्ले, और I think मैं आपको दिखाऊंगा अभी इसके काफ़ी बेनिफिट्स हैं। डिस्प्ले के साथ साथ यहाँ पे एक नॉब भी है, डायल है बेसिकली, जिसको यूज़ करके आप सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। टच स्क्रीन है, बट अगर आपको कुछ पैरामीटर्स चेंज करने हैं आप इस डायल से भी कर सकते हो। तो अगर मैं इस तरीके से ऊपर से नीचे स्वाइप करता हूँ, यहाँ सारी सेटिंग्स आ जाएंगी। रिसीवर सेटिंग्स हैं, ट्रांसमीटर सेटिंग्स एंड सेटिंग्स जो एक कॉमन सेटिंग्स रहती हैं। तो यहाँ पे आप almost everything can be customise using the dial. और अगर मैं यहाँ पे होम स्क्रीन पे डायल को प्रेस करता हूँ तो आप इंडिविजुअली अगर कुछ यूनिट सेलेक्ट करना चाहते हो, गेन लेवल एडजस्ट करना चाहते हो, तो इस तरीके से जो इसका मैक्सिमम है वो प्लस ट्वेल्व जाता है और माइनस में भी ट्वेल्व जाता है। आइडियली इसको ज़ीरो पे रखना चाहिए, डिपेंडिंग ऑन your use आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। दोबारा अगर मैं नॉब दबाऊंगा तो मैं अपने इंडिविजुअल जो दोनों ट्रांसमीटर्स हैं उनको सेलेक्ट करके उनकी भी सेटिंग्स चेंज कर सकता हूँ। बाकी और भी कुछ सेटिंग्स हैं वो मैं आगे आपको एक एक करके बताऊंगा। बटन्स की अगर मैं बात करूँ, एक पावर बटन है साइड में, पीछे की तरफ सी टाइम चार्जिंग केबल है, अगेन इसको अगर इंडिविजुअली आप चार्ज करना चाहते हो। दूसरी साइड पे यहाँ पे आउटपुट का आपको जैक मिलेगा और हेडफोन जैक है। हॉट शू में इस बार मुझे कुछ चेंजेस सही लगे। अगर मैं लास्ट जनरेशन वाला यहाँ पे ये रिसीवर लेता हूँ, अब इसमें क्या था कि अगर मुझे कैमरा में लगाना है तो इस तरीके से ये था, बट अगर स्मार्टफोन में लगाना है तो मुझे पूरा यूनिट उतारना पड़ता था, फिर यूएसबी टाइप सी वाला है या फिर लाइटनिंग पोर्ट है वो लगाना पड़ता था। तो कैमरा के लिए अगर वापस यूज़ करना है तो वापस लगाना पड़ता था। बट मुझे ये चीज़ अच्छा लगा, DJI ने बढ़िया किया कि hot shoe is permanent, hot shoe हमारा परमानेंट है, बट यहाँ पे साइड में ये स्लाइड एक अलग से दे दिया है कवर, इसको हटा के यहाँ पे अब हमारे पिन्स हैं जहाँ पे डायरेक्टली जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि सी टाइप और लाइटनिंग पोर्ट्स हैं हमारे पास स्मार्टफोन के लिए, तो इस तरीके से यहाँ पे सिंपली स्लाइड करके एडजस्ट हो जाते हैं। अब ये अगर डायरेक्टली आप फ़ोन में लगाना चाहते हो फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हो, और अगर कैमरा में कनेक्ट करना है तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। बस मुझे थोड़ा सा ये लगा, ये जो अडाप्टर्स हैं जब ये लॉक होते हैं थोड़ा सा टाइट हो जाता है ज़्यादा, तो कई लोगों के लिए स्पेशली अगर आप इसको डालते हुए तो इतना टाइट नहीं है, निकालते हुए थोड़ा सा इशू जैसे अभी हो रहा है वो हो सकता है। तो होपफुली हल्का सा ही स्मूथ होता तो थोड़ा बेटर रहता। तो ये तो था प्रोडक्ट ओवरव्यू। अब मैं आपको 10 ऐसे फीचर्स दिखाता हूँ तो मुझे लगा कि DJI mic 2 में काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, काफ़ी नई एडिशंस हुए हैं, और पहले हम इसका थोड़ा ऑडियो सैंपल लेते हैं।
तो अब हम आउटडोर पार्क में आए हैं जहाँ पे अलग अलग सिचुएशंस हैं जहाँ हम इसकी ऑडियो टेस्टिंग करने वाले हैं। तो अभी नॉर्मली जो इसका ऑडियो आ रहा है आपको सुनने को मिल जाएगा कि कैसा ऑडियो आ रहा है। अब माइक 2 में क्या है, wireless microphone है, तो इस तरीके से मैं काफ़ी डिस्टेंस पे हूँ, मैं चलते हुए दूर भी जा सकता हूँ, अगर मैं पीछे को भी जाता हूँ तो इस तरीके से अभी हम इसका डिस्टेंस वाला टेस्ट करेंगे। बट wireless mic का फ़ायदा रहता है, जब तक ट्रांसमीटर आपके पास है आपको ऑडियो उतना ही लेवल्स पे उतना ही ऑडियो आएगा।
इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन भी और काफ़ी फीचर्स है, तो वो एक बार ट्राई करते हैं और ये देखते हैं कि भाई ये जो wireless microphone है इसके क्या क्या बेनिफिट्स और क्या फीचर्स हैं। तो अब हम इसका डिस्टेंस का टेस्ट करते हैं कि कितनी दूर तक जब हम जाते हैं तो ऑडियो कैसे आती है। माइक मैंने यहाँ पे लगा लिया, आप देख सकते हो, और मैं अपने फ़ोन से भी एक वीडियो रिकॉर्डिंग आपको दिखा दूंगा। तो ब्रांड क्लेम कर रहा है कि ढाई सौ मीटर तक या एट ट्वेंटी फीट्स तक आप इसको लाइन ऑफ साइट में लेके जा सकते हो। मैं यहाँ पे फ़ोन से भी आपको वीडियो दिखा देता हूँ। तो अभी I think मैं ऑलमोस्ट तीस फीट दूर आ चुका हूँ और पीछे जा रहा हूँ मैं ये देखने के लिए कि कितनी दूर तक जब हम जाते हैं, एक प्रैक्टिकल डिस्टेंस जो होता है कि कितनी दूर हम जा रहे हैं और ऑडियो आ रहा है। अगर अभी तक सही आ रहा है तो मैं ऑलमोस्ट I think सौ फीट के आसपास आ चुका हूँ। एंड uh, मुझे बस ये देखना है कि अगर मैं अराउंड 200 फीट दूर जाता हूँ तो ऑडियो कैसा रहता है। I think अभी मैं काफ़ी दूर आ चुका हूँ, आप कैमरा में देख सकते हो मुझे, I am not sure मैं दिख रहा हूँ नहीं दिख रहा, बट मैं काफ़ी दूर हूँ, फ़ोन से भी आपको दिख जाएगा। उस पॉइंट से हम चले थे और अब अब मैं यहाँ तक आ चुका हूँ। तो अगर अभी भी आपको लाइन ऑफ साइट में ऑडियो आ रहा है तो बढ़िया, I think practically इतना डिस्टेंस रहता है। अब मैं एक चीज़ क्या करूँगा, अब मैं पीछे को मूव कर रहा हूँ, तो इस तरीके से कैमरा मेरा पीछे लगा हुआ है। इस तरीके से अब मैं पीछे मूव कर रहा हूँ ये देखने के लिए कि अगर मैं आगे होता हूँ तो ऑडियो तो लाइन ऑफ साइट में तो सही आता ही है, बट अगर बैक दिखा के इस तरीके से मैं चल रहा हूँ, कैमरा वो रहा पीछे, तो अगर बैक के साथ भी ऑडियो बढ़िया आ रहा है then I think जो इसका पर्पस है वो सही से फुलफ़िल कर रहा है और ऑडियो बढ़िया रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब हम इसका जो नॉइस रिडक्शन है, ए आई नॉइस रिडक्शन, उसको थोड़ा प्रैक्टिकली ट्राई कर रहे हैं। अभी आउटडोर सिचुएशन में है तो यहाँ पे थोड़ा सा शोर आएगा, पीछे लोग क्रिकेट खेल रहे हैं तो थोड़ा चिल्लाने की वगैरह आवाज़ आएगी। मैं थोड़ी देर के लिए चुप होऊंगा, अभी नॉइस रिडक्शन ऑफ है और थोड़े टाइम बाद ऑन करूँगा, फिर डिफरेंस देखते हैं कि सुनने में क्या आता है। ठीक है, तो अब मैं ऑन कर रहा हूँ, पावर बटन एक बार दबाना है और ये वाइब्रेट होता है, उससे मुझे फीडबैक पता लग गया नॉइस रिडक्शन ऑन है। अब देखते हैं कि नॉइस रिडक्शन प्रैक्टिकली कैसा हो रहा है। तो अब मैंने ऑन एंड ऑफ किया था, वापस मैं एक बार ऑन करता हूँ। तो ये सिचुएशन है जहाँ पे नॉर्मली आप क्राउडेड जगह पे हो, शोर वोर आ रहा है। अब एक काम करते हैं, बाहर थोड़ी ट्रैफिक वाली जगह चलते हैं और वहाँ भी ट्राई करते हैं। और इस माइक में ये भी बढ़िया फीचर है कि इस तरीके से मैं अपने रिसीवर को फ़ोन में कनेक्ट करके, फिर चाहे वो आईफोन हो या एंड्रॉयड हो, अभी हम आईफोन यूज़ कर रहे हैं, तो अभी जो आप आउटपुट देख रहे हो और जो ऑडियो सुन रहे हो वो फ़ोन से ही डायरेक्टली रिकॉर्ड हो रहा है। रिसीवर फ़ोन में है, ट्रांसमीटर मैंने यहाँ लगा रखा है और पार्क में है, थोड़ा शोर वोर भी हो रहा है, तो एक बार नॉइज़ कैंसिलेशन इसमें भी देख लेते हैं। तो फ़ोन में भी आप नॉइज़ कैंसिलेशन एनेबल कर सकते हो और इस तरीके से आप जो ऑडियो सुन रहे हो अभी फ़ोन से डायरेक्टली आ रहा है। तो मान लेते हैं अगर आप फ़ोन से भी शूट करते हो, कैमरा से भी करते हो, तो इस तरीके से आपको एक डिफरेंस भी पता लग जाएगा कि दोनों में ही ऑडियो कंपेटेबल है, आप जब चाहो उस डिवाइस में यूज़ कर सकते हो। तो अब हम प्रॉपर ऐसी सड़क में जहाँ पे काफ़ी ट्रैफिक है, काफ़ी बाइक वाइक जा रही है, तो नॉइज़ रिडक्शन अभी ऑफ है, मैं ऑन करता हूँ, डिफरेंस देखते हैं।
तो होपफुली कुछ डिफरेंस होगा। अभी मैंने नॉइस रिडक्शन ऑन किया है, ट्रैफिक उतना ही है, उतनी बाइक कार वगैरह जा रही है, तो अब अगर कुछ फ़र्क लग रहा है सुनने में, स्टूडियो में जाके इसको अच्छे से सुनेंगे और एनालाइज करेंगे। तो ये वाला जो लास्ट टेस्ट है एकदम एक्सट्रीम है, गाड़ी में गाने चल रहे हैं और मैं थोड़ी देर चुप होऊंगा, फिर नॉइस रिडक्शन ऑन करेंगे और यहाँ पे डिफरेंस देखते हैं क्या आता है। तो अभी मैंने नॉइस रिडक्शन वापस ऑन किया बोलते हुए। तो पहले जब मैं बोल रहा था गाने के साथ, तो अभी नॉइस रिडक्शन ऑन है, एक बार ऑफ करके मैं बोलता हूँ। तो अभी नॉइस रिडक्शन ऑफ करके बोल रहा हूँ, तो बैकग्राउंड में जो म्यूज़िक आ रहा है वो कैसे ऑन एंड ऑफ में फ़र्क आ रहा है वो देखना इंटरेस्टिंग होगा।
अब एक और चीज़ जो आप में से कई लोगों को बढ़िया लगने वाली है वो है DJI mic 2 को आप इस तरीके से अपने एक्शन 3 या एक्शन 4 आप जो भी यूज़ कर रहे हो डायरेक्टली सी टाइप पोर्ट में लगा के आप कनेक्ट कर सकते हो। और अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो, स्पेशली ऑडियो जो सुन रहे हो, वह डायरेक्टली DJI mic 2 से आ रही है और मैं अभी एक्शन 4 यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आपको wireless microphone लगाना है अपने एक्शन कैमरा में वो भी कर सकते हो, कैमरा में भी लगा सकते हो, अपने स्मार्टफोन में भी लगा सकते हो। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी सही लगी और इसको आप वायरलेसली भी यूज़ कर सकते हो ब्लूटूथ से, वो भी मैं करके दिखाता हूँ। अब जो अगला फीचर है वो एक न्यू एडिशन है एंड I think अभी तक मुझे high quality professional wireless microphone में फीचर कहीं देखने को नहीं मिला, वो है Bluetooth connection with smartphone. Even DJI Action 3 और एक्शन 4 से आप ट्रांसमीटर्स को ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हो। इसका मतलब क्या है कि आपको कुछ रिसीवर भी अपने फ़ोन में नहीं लगाना, ब्लूटूथ से कनेक्ट होगा जैसे ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट होते हैं, और आप वायरलेसली इस माइक को यूज़ कर सकते हो ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए या ऑडियो अगर आप किसी एप्लीकेशन में यूज़ कर रहे हो। कनेक्ट करना बहुत सिंपल है, जो रिकॉर्ड बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है 3 सेकेंड तक। तो इस तरीके से अब जो लाइट है वो ग्रीन की जगह ब्लू ब्लिंक हो जाएगी। आपके फ़ोन में DJI mic 2 करके दिख जाएगा। आप उसको जैसे ही कनेक्ट करोगे और जैसे ही आपस में दोनों कनेक्ट होंगे आपकी ब्लू लाइट जो है वो परमानेंट हो जाएगी, ब्लिंक नहीं होगी, मोड में है और जैसे ही कनेक्ट होगा ब्लू लाइट हो जाएगी। अब ये आपस में पेयर्ड है। बट एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप अपनी डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप यूज़ कर रहे हो वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, उसमें ऑडियो नहीं आएगा। ये कनेक्शन ब्लूटूथ किस लिए है, मान लेते हैं आप कॉल्स कर रहे हो, आप जूम कॉल पे हो, आप स्काइप कॉल पे हो या कोई भी मीटिंग्स ले रहे हो, तो उसमें आप DJI mic 2 के ट्रांसमीटर को वैसा ऑडियो सोर्स यूज़ कर सकते हो। अगर आप थर्ड पार्टी ऐप यूज़ कर रहे हो जैसे कि यूट्यूब हो गया या इंस्टाग्राम हो गया, उसमें आप लाइव कर रहे हो, वहाँ पे आप ये ट्रांसमीटर को एज अ ऑडियो सोर्स ले सकते हो। बट अगर आपको डायरेक्टली अपनी वीडियोस जो रिकॉर्ड करते हुए अगर ऑडियो लेना है तो ये वायरलेस कनेक्शन काम नहीं करेगा। जो हमारे अलग से कनेक्टर्स आते हैं जो बॉक्स के अंदर थे, डिपेंडिंग ऑन आप एंड्रॉइड यूज़ कर रहे हो या आईफोन, आप इनको यूज़ करके रिसीवर लगा के देन ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। बट अगर आप थर्ड पार्टी ऐप्स यूज़ कर रहे हो जैसे ब्लैक मैजिक ऐप जो आईफोन में आती है, जहाँ बेसिकली आपको ऑडियो सोर्स चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे आप DJI mic 2 को सेलेक्ट कर सकते हो और वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो with this transmitter Bluetooth connection के साथ। और एक और काफ़ी सही इंटीग्रेशन मुझे लगी कि अभी जैसे मेरा ये ट्रांसमीटर रिसीवर के साथ कनेक्टेड है, ठीक है, बट अगर मैं ये जो अपना रिकॉर्डिंग वाला बटन को लॉन्ग प्रेस करता हूँ, अब ये ब्लू लाइट आ गई है, मतलब ये ब्लूटूथ मोड में चला गया और एक कनेक्टेड है। तो अभी मेरे फ़ोन से कनेक्ट हो गया। मान लेते हैं वापस मुझे अपने रिसीवर से कनेक्ट करना है कैमरा में लगा के, तो मैं रिकॉर्ड बटन को लॉन्ग प्रेस करूंगा और ये जो लाइट है अभी ग्रीन हो गई और ये आपस में कनेक्ट हो गए। तो ये जो स्विचिंग ऑफ मोड्स हैं ये काफ़ी सीमलेस है और विद इन वन सेकेंड ये आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। अगला इंटरेस्टिंग फीचर ट्रांसमीटर में है कि इसमें आपको ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग मिलती है, चौदह घंटे तक की है, तो आप अप टू फोर्टीन आवर्स बैकअप ले सकते हो। मान लेते हैं कि आपको रिसीवर अपने फ़ोन या कैमरा में नहीं लगाना, आप सिर्फ ट्रांसमीटर लेके चल रहे हो या रिसीवर घर पे भूल गए ट्रांसमीटर आपके पास, तो आप सीधा ही रिकॉर्ड का बटन इस तरीके से दबा के रेड लाइट ऑन हो जाएगी। तो अब जो आपका ऑडियो है वो एज अ बैकअप रिकॉर्ड होता रहेगा अप टू फोर्टीन आवर्स। बंद करना है तो रिकॉर्ड बटन दबा दो, ये बंद हो जाएगा। अब ये कंप्लेन भी थी फर्स्ट वर्जन में कि रिकॉर्ड बटन गलती से दब जाता था तो रिकॉर्डिंग बंद हो जाती थी। तो अब हमें रिसीवर में ऑप्शन भी मिलता है कि आप जो ये रिकॉर्डिंग बटन लॉक है उसको एनेबल कर सकते हो, तो रिकॉर्डिंग ऑन तो हो जाएगी बट बंद नहीं होगी, उसके लिए आपको अपने ट्रांसमीटर को ही स्विच ऑफ करना पड़ेगा। बट उससे बढ़िया चीज़ ऑनबोर्ड रिकॉर्डिंग में है कि अब 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग है, और 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग अगर आपको आइडिया नहीं है, बहुत हाई एंड रिकॉर्डर्स में ये फीचर आता था, बट अब ये wireless microphone में आपको फीचर मिलता है कि जब आप ऑनबोर्ड रिकॉर्डिंग कर रहे हो ना, कैमरा से कनेक्टेड नहीं, जब आप ऑनबोर्ड रिकॉर्डिंग इससे रिकॉर्ड बटन दबा के रिकॉर्ड कर रहे हो और आपने 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग ऑन किया हुआ है, तो इट इज़ जस्ट लाइक कि आप रॉ में फ़ोटो शूट कर रहे हो। रॉ और जेपेग में डिफरेंस क्या होता है कि जेपेग में आपको डायनामिक रेंज ज़्यादा नहीं मिलती, रॉ में ज़्यादा मिलती है। 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग और 24 बिट में भी यही सेम डिफरेंस है। नॉर्मली जो रिकॉर्ड होता है वो 24 बिट में होता है, जहां अगर आप ज़्यादा तेज़ बोल रहे हो तो ऑडियो क्लिप हो जाती है और वो रिकवर नहीं हो पाती। बट अगर आप 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग ऑन करके अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहे हो और मान लेते हैं आप धीरे भी बोल रहे हो, बहुत ज़्यादा तेज़ भी बोल रहे हो, तो आपकी ऑडियो क्लिप नहीं होगी। और अगर कहीं आपको लग रहा है कि क्लिप हो भी रही है तो आप एडिटिंग में जाके उसको रिकवर कर सकते हो और आपके जो ऑडियो जहां बहुत ज़्यादा तेज़ बोल रहे हो वो लूज़ नहीं होगी, आप उसको एक हद तक रिकवर कर सकते हो। तो ये बेनिफिट मिलता है 32 बिट फ्लोट रिकॉर्डिंग में। और इसका बेनिफिट ये भी होता है कि अगर आप जब वीडियो शूट कर रहे हो, बार बार आपको सिचुएशन के हिसाब से गेन लेवल को एडजस्ट करना पड़ता है जब आप 24 बिट में शूट कर रहे हो, बट 32 बिट में ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको सेट करना ही नहीं है। आप रिकॉर्ड करो, घर आके जो अगर हल्की सी नीचे जा रहे हैं लेवल्स उनको आप इंक्रीज कर सकते हो, जो इंक्रीज हो रहे हैं उनको आप लो कर सकते हो। तो बेसिकली वेरिएशन जो है उनको आप एडिटिंग में, पोस्ट एडिटिंग में बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो। उसके बाद अगर मैं बैटरी बैकअप की बात करूं तो पिछले वर्जन में 15 घंटे तक था, जो अपने आप में काफ़ी सही था, बट अब माइक 2 में 18 घंटे तक का बैटरी बैकअप है, विच इज़ गुड इनफ अगर आप दोनों ट्रांसमीटर्स को एक एक करके भी यूज़ कर रहे हो। टॉकिंग अबाउट ट्रांसमीटर, पहले वर्जन में 5.5 आवर्स था, अब 6 घंटे अप टू 6 आवर्स का बैटरी बैकअप हो चुका है, तो काफ़ी सही है। आप अगर बैटरी कम भी हो रही है, ख़त्म हो गई है, चार्जिंग केस को फुल चार्ज करके इसके अंदर भी आप चार्ज कर सकते हो। उसके बाद जो एक बहुत कमाल का फीचर जो मुझे लगा वो है रिकमेंडेड कैमरा सेटिंग्स का ऑप्शन आपको रिसीवर में मिलता है, और अगर आप इसको सेलेक्ट करोगे एक आपको ब्रांड का ऑप्शन मिलेगा, एक मॉडल का। तो यहाँ पे मैंने Canon EOS R7 set किया हुआ है because इसको मैं आर सेवन में टेस्ट कर रहा था। सिमिलरली अगर आप ब्रांड में जाओगे इस तरीके से बहुत ऑप्शंस हैं, सोनी है, कैनन है, नाइकन, पैनासोनिक, फूजी, तो ये आपको बेसिकली ब्रांड्स मिलते हैं। देन मान लेते हैं आप कैनन में जाओगे तो इस तरीके से अगर आप मॉडल में जाते हो तो जो भी मोस्टली रिसेंटली रिलीज्ड कैमराज हैं वो मॉडल्स आपको इसमें मिल जाएंगे। कुछ मॉडल्स शायद ना हो, स्पेशली DSLR cameras, तो वो एक चीज़ है, अदरवाइज आप मैनुअली भी एडजस्ट कर सकते हो। बट अगर आप एक mirrorless camera specially recently launch cameras use कर रहे हो पिछले एक दो साल में जो आए हैं, तो वो ऑलमोस्ट सारे कैमरा ब्रांड एंड मॉडल जिसमें मिल जाएंगे। उसके बाद अगर मैं एक और सेटिंग की आपको बात करूं जो मुझे बहुत सही लगी एंड अगेन I think अभी तक किसी Wireless microphone में चीज़ नहीं आई है, वो है power on and off camera simultaneously. इससे क्या होता है, अगर आप इसको एनेबल कर देते हो और आपने कैमरा से कनेक्ट कर दिया अपने रिसीवर को, जैसे ही आप अपने कैमरा को ऑन करोगे ना ये ऑन हो जाएगा, और जैसे ही कैमरा ऑफ करोगे आपका रिसीवर ऑफ हो जाएगा। अब इससे क्या होगा, एक तो आपके रिसीवर की बैटरी बचेगी और बार बार आपको ये देखना नहीं पड़ेगा कि यार कैमरा ऑन है और रिसीवर ऑन हुआ है नहीं हुआ। कैमरा ऑन हो रहा है तो साथ ही साथ रिसीवर भी ऑन हो जाएगा। Transmitter however on and off नहीं होगा, उसको आपको मैनुअली ऑफ करना पड़ेगा। और जो लास्ट फीचर मैं दिखाना चाहूँगा वो है, अगर आप यहाँ मोनो पे क्लिक करते हो तो बेसिकली आपको अलग अलग रिकॉर्डिंग मोड्स मिलते हैं। मोनो है, स्टीरियो है एंड यहाँ पे एक सेफ्टी ट्रैक मिलता है। अब सेफ्टी ट्रैक का मतलब क्या होता है, जब आप ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हो तो एक ट्रैक तो नॉर्मल जो आपने गेन सेट करा है उस लेवल पे आएगा और एक माइनस सिक्स गेन पे रिकॉर्ड होगा। इससे क्या होगा, अगर ऑडियो क्लिप भी हो रही होगी ना जब आप कैमरा से या फोन से यूज़ कर रहे हो तो एक सेफ्टी ट्रैक आएगा दूसरे चैनल पे जो माइनस सिक्स डीबी पे होगा, जो मेक श्योर करेगा कि आपकी जो ऑडियो है वो क्लिप ना हो। तो ऑल ओवर इसका जो ऑडियो परफॉर्मेंस है, अगर मैं कंक्लूजन देना चाहूँ, मुझे पर्सनली काफ़ी सही लगा, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और थोड़ा सा बेस हैवी आता है तो ऑडियो सुनने में थोड़ा फुलफिलिंग लगता है। जैसे आप एडिटिंग में आपको इतना ज़्यादा एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा। इवन नॉइस कैंसिलेशन हमने डिफरेंट सिचुएशन में किया, आपने सुना भी होगा, तो काफ़ी सही है। इवन जब एकदम ट्रैफिक वाली जगह हम थे वहाँ भी हमने जब नॉइस रिडक्शन ऑन किया तो काफ़ी अच्छे से इसने कंट्रोल किया है। तो I think as a content creator अगर आप काफ़ी डिफरेंट सिचुएशन में शूट करने वाले हो, अभी भी आप ऑडियो इसी से सुन रहे हो बाय the way, तो आई थिंक अगर आप एक प्रोफेशनल Wireless microphone देख रहे हो as a content creator, this is a very good option, specially 32 bit float backup recording है, नॉइस कैंसिलेशन है और काफ़ी फीचर्स हैं, बैटरी बैकअप अच्छा है। तो आपको क्या लगा इसके बारे में, do comment and let me know. इसका जो बेस्ट बाय लिंक होगा जैसे ही आएगा मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या पिन कमेंट में। So that's it, I will see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.